वेलकम टू ग्रीन आइलेंड इस वीडियो में हम जानेंगे 15 इम्म्यूनिटी बूस्टर हर्ब्स के बारे में मोरिंगा में संतरे की तुलना में साद गुना अधिक विडामिन C होता है विडामिन C मुख्य पोशक तत्व है जो हमारे शरीर को मजबूत प्रतिरक्षा बिनाने के लिए आवशक है इसमें कुछ अन्य महत्परुन पोशक तत्वभ भी होते हैं जो हमारी कोशिकाओं, उत्तकों, मांस्पेशियों को मजबूती प्रदान करते हैं. हमारे शरीर को ठीक करने में सहय अक्ता करते हैं. यह केल्शियम, आइरन, पोटेशियम और अमीनो एसिट का भी रिच सोर्स है. नेक्स्ट है करी लीव्स या करी पत्ता. करी पत्ते में विटामिन A, B, C, B12 और आइरन और केल्शियम जैसे खनी पाए जाते हैं. यह एंटी बैक्टेरियल, एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी ऑक्सिदेंट गुणों के लिए जाने जाते हैं. खारी पेट करी पत्ते का स प्रकर्तिक रूप से रोग प्रती रोधक चमता को मजबूत करने में मदद करता है. आप इसे अपनी डाइट में जरूर शामिल करें. यह तड़के के रूप में भी यूज किया जा सकता है. इंडियन जिनसेंग या अश्वगंधा अश्वगंधा एक एडॉप्टेजन है जिसका अर्थ है कि यह तनाव के इस्तर को कम कर सकता है. तनाव प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया को कम करता है और शरीर को वाइरल संक्रमणों के प्रति सम्वेंदिन शील बनाता है. वाइरस के स ग्रमन का असर आपके शरीर पर ना हो इसके जुखिम को कम करने के लिए अश्वगंदा का प्रियोग करें नेक्स्ट है मुलेठी मुलेठी में एंटी इंफ्लेमेटरी, एंटी माइक्रोबेयल, एंट्री अलसर, एंटी डायविटिक, एंटी डिस्प्रेंट गुण होते हैं जो आपकी इम्मिनिटी में सुधार कर सकते हैं यह हिर्दय की कारे प्रणाली को सुधार सकते हैं और साथ ही कॉलेस्टरॉल के लेवेल को कंट्रोल कर सकते हैं इसमें एंटी ऑक्सिडेंट गोन पाया जाता है जो की खून साफ करने का काम करता है यह बैक्टीरिया से होने वाली बिमारियों से लड़ने में मदद करता है, यह पाचन में साहता करता है, यह हमारी रोग प्रती रोधक शम्ता को भी बढ़ाता है, गिलोई के रस को पारी में मिला कर खाली पेट पियें नेक्स्ट है पुदीना या मिंट पुदीना अपने कार्म नीटिव, एंटिसेप्टिक, जिवानो रोधी, एंटिवाइरल, एंटिस्पॉसमेडिक, एंटि ऑक्सिदेंट, एंटि इंफ्लेमेटरी गुणों के लिए जाना जाता है, यह पेट दर्द, उल्टी, सरदर्द, आ एक मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली, विभिन स्वास्थ्य संबंदी बीमारियों को दूर रख सकती है, एलो विरा जूस, शुक्ष्म पोशक तत्वोक का एक पावर हाउस है, जो शरीर में फ्री रेडिकल्स से होने वाले नुकसान से लड़ने में मदद करता है, जिससे प्रतिरक्षा को बढ़ावा मिलता है, यहत्वचा, बालो और पाचन तंत्र के लिए बहुत अच्छा होता है, नेक्स्ट है बेसिल या तुलसी, तुलसी की पूजा भारत में की जाती है, इसका उप्योग आयरवेदिक औशदियों में भी बहुत होता है, तुलसी एक नेक्स्ट है जिंजर यानी अद्रक, अद्रक का उप्योग फ्लू और सामान्य सर्दी के लिए क्या जाता है, इसमें जिंजरॉल होता है एक एंटियोक्सिडन्ट जो हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत कर सकता है, और वाइरस को मार सकता है, अद्रक श्वेशन त अद्रके संक्रमन को रोकने में अच्छा है, इसका उप्योग आप अपने भोजन चाय में करें और इसे कच्चा भी खा सकते हैं, नेक्स्ट वन है गार्लिक या लहसुन, लहसुन में एलिसिन नाम का प्लांट कंपाउंट पाया जाता है, जो रुगानो नाशक के रूप मे कारा करता है, अपने पाचन में सुधार के लिए इसे अपने दैनिक भोजन में शामिल करें और अपनी प्रतिरक्षा शक्ती को बढ़ावा दी, आप इसका उप्योग सबजी चौकने में भी करतकते हैं, नेक्स्ट वन इस टेर्मरिक या हल्दी, हल्दी भारती रसोई का ए कर सकता है, और किठानों और बैक्टिरिया से लड़ने के लिए हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूती प्रदान करता है, अपने दैनिक भूजन में हल्दी को अवश्य शामिल करें या दूद के साथ इसका सेवन करें, नेक्स्ट इस नीम, नीम को बड़ी मात्रा में इम्मिनिटी बूस्टर के रूप में उप्योग किया जाता है, यह हमारे शरीर को हानिकारक किठानों के हमलों से बचाता है, इसमें एंटि वाइरल, एंटि बैक्टिरियल और एंटि फंगल गुन पाय जाते हैं, तचरोगों के लिए यह बहुत ही कारगर उपाय है, नीम विशाक्त पदार्दों को दूर करके रक्त को शुद करता है और यह प्रतिरक्षा को मजबूत कर सकता है, नेक्स्ट वन इस ब्लैक क्यूमिन यानि काला जीरा, काला जीरा का अर्क आपको कई वाइरस और बैक्टिरिया से शुरक्षित रख सकता है, जो आपकी प्रतिरक्षा को कमजोर करने वाले फ्री रेडिकल्स को बाहर निकालने में मदद करता है, नेक्स्ट वन इस कौरियंडर या धनिया, यह खाने का स्वाद बढ़ाने के साथ ही और शद्य गुणों से भरपूर है, इसमें रोगानो रोधी एंटी ऑक्सिडेंट, हाइपो ग नेक्स्ट वन इस इंडियन गूजबेरी या आवला, आवला विटामिन सी के सबसे समरज्जिस रोध में से एक है और प्रतिरक्षा को बढ़ाने के लिए एकदम सही है, क्योंकि यह शरीर प्रणालियों को फिर से जीवन्त और पुनर जीवित कर सकता है, आवला की प्रकरत यही मोगलोबिन बढ़ाती है, जोडो के दरबने आराम देता है, इसका उप्योग आप गोलियू, पाउडर या कच्चा भी कर सकते हैं, यह बालो को घना और काला भी करता है, उमीद है आपको वीडियो पसंद आई हो